आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ दो तरह के chocolaty dessert, जिसको बनाने में आपका बहुत ही कम टाइम लगेगा। आप सिर्फ 30 मिनट में इन दोनों ही डेजर्ट्स को बना लेंगी और आप इसको किसी को भी गिफ्ट कर सकते हैं या फिर Rakshabandhan आ रहा है उसमें बनाइए। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं बना रही हूँ चोको कॉफ़ी truffle बॉल। तो इसके लिए मैंने कढ़ाई को रख दिया है गैस पर और फ्लेम को भी लो रखा है। लो फ्लेम पर ही ऐड कर दिया मैंने इसमें डेढ़ चम्मच के करीब घी। घी डालने के बाद अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा कप कंडेंस मिल्क। ये जो कंडेंस मिल्क है ग्राम में अगर देखें तो ये 200 ग्राम कंडेंस मिल्क है। कंडेंस मिल्क ऐड करने के बाद अब ऐड करेंगे इसमें ढाई बड़े चम्मच कोकोआ पाउडर के। कोकोआ पाउडर डालने के बाद इसमें ऐड करेंगे एक छोटा सा चम्मच कॉफ़ी पाउडर का। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इससे, इसको ज़रूर ऐड कीजिएगा। इन सभी को अब लो फ्लेम पर ही कुक करेंगे लगभग तीन से चार मिनट के लिए और इसको लगातार हमें कुक करना है, अदरवाइज़ एक बहुत ही बिटर सा टेस्ट आ जाएगा आपके डेजर्ट में। तो हाथों को बिल्कुल भी मत रोकिएगा और फ्लेम को हमेशा लो रखिएगा और लो फ्लेम पर इसको लगातार चलाते हुए कुक करेंगे जब तक ये थोड़ा सा गाढ़ा ना हो जाए तब तक के लिए। तो देखिए अभी जो मिक्सचर है वो गाढ़ा हो गया, फ्लेम को मैंने ऑफ़ कर दिया है, फिर भी अभी भी हाथों को नहीं रोकेंगे और इसको ऐसे चलाते हुए ही ठंडा करेंगे क्योंकि जो कढ़ाई है काफ़ी गर्म है। अगर इसको ऐसे ही छोड़ देंगे तो फिर से नीचे से जलने का डर है, तो इसको ऐसे बीच-बीच में चलाते हुए ही ठंडा कर लेंगे। तो जो हमारा मिक्सचर था truffle का वो अब बिल्कुल ही ठंडा हो चुका है और अब हाथों में थोड़ा सा पोर्शन इसका लेंगे। यहाँ पर हमें हाथों को ग्रीस वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने ऑलरेडी घी ऐड किया है तो इसमें ग्रीसिंग ऑलरेडी रहती है। देखिए बिल्कुल भी हाथों पे नहीं चिपक रहा है और एक छोटा सा बॉल मैंने बना लिया है और अब इसको मैं कोट कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैं इसको कोट कर रही हूँ चोको चिप्स में। आप किसी भी तरह का स्प्रिंकल्स वगैरह का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं पहले यूज़ कर रही हूँ चोको चिप्स का, उसको अच्छे से कोट कर दिया है मैंने इस बॉल पे और इसको अब रख दे रही हूँ। और इसी तरीके से मैंने एक और बॉल बना रही हूँ और इस बॉल को अब मैं कोट कर दे रही हूँ। ये हार्ट शेप की जो शुगर कैंडीज़ आती हैं उनसे, ये देखिए, तो ये हार्ट शेप के स्प्रिंकल्स हैं, इससे भी मैंने इनको कोट कर दिया है। और एक और बॉल बना के अब इसको मैं कोट करूँगी ये रंग बिरंगे कलरफुल से स्प्रिंकल्स से। तो देखिए तीन तरह के स्प्रिंकल्स का मैंने यहाँ पे यूज़ किया है कोटिंग के लिए। ऐसे ही सारे ही बॉल्स को मैं अलग-अलग चीज़ों से कोट करके रेडी कर ले रही हूँ और बस हमारा जो चोको कॉफ़ी truffle बॉल्स है वो बनकर रेडी हो चुका है। और यहाँ पर जितनी क्वांटिटी मैंने मेंशन की है उस क्वांटिटी में यहाँ पे 10 बॉल्स इस तरीके से बनकर रेडी हो चुके हैं और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप चाहें तो इनको फ्रिज में रख कर भी चार से पाँच दिन के लिए यूज़ कर सकते हैं। और अब चलते हैं नेक्स्ट रेसिपी की तरफ, जो कि है कोकोनट चॉकलेट बाइट। इसके लिए मैं ले रही हूँ एक कप नारियल का बुरादा या फिर डेसिकेटेड कोकोनट, और इस मुरादे में अब ऐड कर रही हूँ मैं आधा कप कंडेंस मिल्क। तो पूरा ही एक साथ मैं नहीं ऐड कर रही हूँ क्योंकि कभी-कभी थोड़ा सा कम लगता है इसमें या कभी थोड़ा ज़्यादा भी हो जाता है, तो मैं थोड़ा सा क्वांटिटी पहले बचा ले रही हूँ। उसके बाद इन सभी चीज़ों को अब मिक्स कर देंगे। तो कंडेंस मिल्क आप घर पर बना सकते हैं, इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर साथ ही Facebook Page दोनों जगह पर अवेलेबल है। तो सभी चीज़ों को मिलाना है, तो स्पून से नहीं मिल रहा था तो अब हाथों से इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। मिक्स करके एक डो सा बना लेंगे। तो देखिए ये जो डो है वो बनकर रेडी हो चुका है नारियल के बुरादे और कंडेंस मिल्क का। और अब इसको अच्छे से बस इस तरीके से रख ले रहे हैं और अभी हाथों को मैं फिर से वॉश कर ले रही हूँ। उसके बाद इसके आगे की प्रोसेसिंग करते हैं। तो अब ये जो डो है इसमें से मैं थोड़ा सा पोर्शन ले रही हूँ। तो मैं यहाँ पर इस ये टेबल स्पून का यूज़ कर रही हूँ। तो बस इसको मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ जिससे जो सारे बाइट्स हैं वो सेम साइज़ के बने और कोई काम नहीं है यहाँ पर इस टेबल स्पून का, इससे और कोई मेज़रमेंट हमें नहीं लेना है। आप चाहें तो अंदाजे से हाथों से भी बना सकते हैं, ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपको टेबल स्पून यूज़ ही करना है। और बस इसको शेप दे देंगे एक स्क्वायर का, ये देखिए इस तरीके से। तो बस इसी तरीके से बाकी के भी मैं बनाऊंगी स्क्वायर शेप में। और टेबल स्पून का फिर से मैं यूज़ कर रही हूँ, बस इसीलिए कि जो बाइट्स हमारे बने वो सेम साइज़ के बने। तो फटाफट से एक और बना लेते हैं ये कोकोनट चॉकलेट बाइट। तो देखिए फटाफट से ये भी बनकर रेडी हो चुका है। इसका जो टेस्ट होता है बिल्कुल बाउंटी बार जैसा होता है, जो कि मार्केट में काफ़ी महंगा मिलता है ये चॉकलेट। तो देखिए सारे ही बाइट्स मैंने रेडी कर लिए हैं और अब इसको मैं फ्रिज में रख दूंगी लगभग पाँच से छः घंटे, जिससे ये थोड़े से और सेट हो जाएं। तो जब तक वो फ्रिज में है तब तक मैंने लिया है यहाँ पे डार्क कंपाउंड चॉकलेट डेढ़ सौ ग्राम और इसको अब मुझे मेल्ट करना है। तो मैं इसको माइक्रोवेव में मेल्ट करूँगी, आप चाहें तो डबल बॉयलर मेथड से भी इसको मेल्ट कर सकते हैं। तो देखिए चॉकलेट को मैंने मेल्ट कर लिया है। बस अब ये जो बाइट हमने बनाया है कोकोनट और कंडेंस मिल्क के, उसको इस चॉकलेट में डाल देंगे और अच्छे से कोट कर लेंगे। तो यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि जब भी आप इस तरीके से चॉकलेट मेल्ट करके कोई भी चीज़ कोट करें तो तुरंत ही उसको गर्म चॉकलेट में ना डालें। चॉकलेट को थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए मेल्ट होने के बाद। उससे जो होता है कि एक शाइन सी आ जाती है, आप देख सकते हैं ना एक शाइन है इस बाइट में, या इसको ग्लेज भी बोल सकते हैं आप। तो इसीलिए तुरंत ही आप ना डालें गरम गरम चॉकलेट में कोई भी चीज़ जब आपको कोट करनी हो, थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए। इसको बोलते हैं टेम्परिंग करना चॉकलेट को। और अब एक दूसरे फोक से ही हम इसको इस तरीके से स्लाइड कर देंगे और रख देंगे। और ये जो प्लेट है ना, या उसको मैंने हल्के से घी से बस ग्रीस कर रखा है ताकि जब आप इन सारे बाइट्स को प्लेट से उठाएं तो वो ईज़िली निकल जाए।
तो बस देखिए सारे ही बाइट्स को मैंने चॉकलेट से कोट कर लिया है। आप देख सकते हैं ना, एक अच्छी सी शाइन इसमें दिख रही है। ये इसीलिए हुआ है क्योंकि मैंने चॉकलेट को टेम्पर किया है। अब इसको मैं फ्रिज में रख दे रही हूँ और फ्रिज से अब मैंने इनको निकाल लिया है। अब देखिए ये हार्ड हो चुके हैं। अब इसको हमें निकालना है तो इसको थोड़ा सा टाइम देंगे जिससे जो घी है ना वो थोड़ा सा मेल्ट हो जाए। तो बाहर निकाल कर लगभग पाँच मिनट के लिए आप इसको छोड़ दीजिए। उसके बाद ही इन बाइट्स को आप प्लेट से निकालिए, नहीं तो ये टूट जाएंगे, नीचे चिपके रहेंगे। तो बस इसको जब निकालिए थोड़ा सा घुमा दीजिए हाथों से और इस तरीके से ये आसानी से फिर निकल आते हैं। तो देखिए सारे ही बाइट्स को मैंने निकाल लिया है और अब मैं इसको गार्निश कर दे रही हूँ कुछ पिस्ते से। बस लीजिए हमारा ये चॉकलेट कोकोनट बाइट भी बनकर रेडी हो चुका है। तो बस आप इस Rakshabandhan पे इन दोनों ही रेसिपीज़ को ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो मेरे पेज को लाइक और फॉलो कीजिए। मैं मिलूंगी ऐसे ही एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.